नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ विकास कुमार आए करते हैं ख़बरों की सुरुआत सबसे पहले निजर डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर हेडलाइन्स स्पॉंसरड बाई भागलपूर सीटी डबलपर पार्ट थ्री परिक्षा का एड्मिट कार्ड देने के नाम पर छात्रों से हो रही अवैद वसूली विस्विद्याले प्राशाशन हुआ सक्त भागलपूर के डियार डिये सबागार में जिलास तरिये समन्वे समीती की हुई बैठग डियमपर नमकुमार ने रिन समवंदी कारियों में तेजी लाने का दिया निर्देश बिजली कटोती की समस्या से प्रेसान लोगों में दिखा आक्रोश मुख्य सडख मार को घंटों की आजाम पुलिस मुख्याला के निर्देश पर पुलिस कर्मियों को दिलाए गई शराब बंदी कानून का पालन करने की शपत और जन समस्याओं को लेकर राजत कारकरतों ने दिया धरना पूर्वसांसद ने मुख्य मंत्री पर कसात तंज और अब ख़बरें विस्तार से तिलकामाजी भागलपूर विश्विद्याले में असना तक पार्ठ 3 की परिक्षा 25 जून से शुरू होने जा रही है परिक्षा को लेकर विश्विद्याले प्रहशासन ने सक्त दिशानिर्देश जारी किया है वहीं एड्मिट कार्ट के नाम पर अवध वसुली का मामला सामने आया है सौंबार को भागलपूर के महादेब सिंग कॉलेज के चात्रों ने पार्ठ 3 के एड्मिट कार्ट देने के नाम पर अवध वुगाही का आरोप कॉलेज के करमचारियों पर लगाया वहीं मामले की परतार करने विस्विद्याले रेजिस्टर करनल अरून कुमार सिंग मौके पर पहुचे और करमचारियों की जम कर कलास लगाई महादेब सिंग कॉलेज के वरसर विभू कुमार रायनी कहा कि छात्रों से अवध वसुली नहीं की गई जबकि परतिकुलपती प्रोफेसर राम रतन परसाद ने दोशी पर कारवाई करने की बात कही क्या करते दिया जाएगा अभी इंटर का एडमिशन चल रहा है पाट बन में एडमिशन लेने के लिए क्या करते हैं कि बच्चे पूछ रहे हैं विस्विजाले से कोई उसका नोटिस नहीं आया है इंटर्मीडियेट सेकेंड लिस्ट का आज लास्ट डेट है प्रेक्टिकल की परिशाएं 26 तारिक से हो रही है उसका है कल यहां पर विस्विजाले का पाट्टू का बहुत हेवी एजामनेशन है लेकिन बाट काट में सर एड्मीड कार्ट देने में इसा लिए है और कोई चायपान के लिए अगर किसी ने खुछी से दिया हो तो मैं नहीं कर सकता मैंने मुझे सिकाइथ आई थी एड्मिशन में ये अड्मिट कार्ट देने में उगाई कर रहे हैं पैसा मुझे सिकाइथ आई है और स्पेस्पिक इंफॉमेशन आया है तो मैं सडन चेक करने के लिए आगया हूं और अगर साक्च भी है और जो भी आदमी है पैसा ले रहे है तो उनको बक्षा नहीं जाएगा अगर डिएफलेशन की बात आईगे जो डिएफलेट भी किया जाएगा किसी को दिमाग में कोश्चाट को डाउप नहीं होना चीए चाए को इसमें दोसी है अभी पताएंगे कौन दोसी है मेरे पास है उसकी तहकीकात करेंगे और मेरे डियम ने सभी बैंकों के सीडी रेशियो कम होने के कारण अपेक्छित सुधार करने का निर्देश दिया के सेसी के तहत खाता कोलने में इंडियन ओवर्सीज बैंक औरियंटल बैंक आफ कमर्स एवं बैंक आफ महराष्टा की धीमी गती पर डियम ने और संतोस व्यक्त करत कारी में प्रगती लाने का निर्देश दिया एसीपी की उपलबधी में भी सेंट्रल को ओपरेटी बैंक आईसी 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 और एफसी बैंक का कारे और संतोस जनक पाया गया डियम ने शिक्छा रिर्ण के तहत निर्धारित लक्ष के विरूद बैंकों को कम आवेदन म मिलने पर शिवीर आयुजीत कर आवेदन प्राप्त करने की बात कहीं इसके अलावा सरकार द्वारा चलाई जा रही किसान और छात्र चात्राओ योजनाओं में बैंक द्वारा रिर्ण उपलब्द कराने में तत्यपरता दिखाने और बिना किसी प्रेशानी के रिर्ण मोह और जिला समन्वे अकमा जूत थे भीशन गर्वी को देखते हुए उर्जा विभाग ने लगातार बिजली आपूर्ती करने का निर्देश दिया है लेकिन भागलपूर में ये निर्देश वेवसर सावित हो रहा है रवीवार की रात 33 के विए लाइन में फॉल्ट आने के कारण माया गंज, बरारी और जेल फीडर की आपूर्ती पूरी तरह ठप रही जिसके कारण रात भर लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा वही सोंबार की सुबह अस्थानिये लोग रात बर बिजली नहीं आने की शिकायत करने माया गंज सब इस्टेशन पहुचे तो वहां मजूद बिजली कर्मियों ने उपभोकताओं के साथ मार पिट की इसके बाद उपभोकता आक्रोशित हो गए और मुखे सड़क मार को जाम कर दिया इस दोरान लोगों ने बिजली विहा के खिलाप जमकर नारिबाजी भी की वही मुखे सड़क मार्ग जाम रहने के कारण घंटो यातायात बाधित हो गया और सड़कों पर वहानों की लंबी कतार लग गई सूचना मिलते ही मौके पर पहुची तिलकामाजी पुलीस ने आक्रोशित लोगों को शांत कराया पुलीस मुख्याले विहार के निर्देश पर सौमबार को भागलपूर के नाथनगर पुलीस प्रशिक्षण विद्याले में स्पी वीजय परसाद ने पुलीस अधिकारियों और सभी प्रशिक्षू सिपायों को शराब नहीं पिने की शपत दिलाई इस दोरान पुलिस कर्मियों और प्रशिक्छु ने शराब नहीं पिने और शराब बंदी कानून का इमानदारी से पालन करने की शपत ली साथी शराब बंदी कानून का उलंगन करने वालों के खिलाप विधी सम्मत कारवाई करने की बात कही मौके पर CLI राउंविलास यादव, CDI अमीद कुमार, इनिस्पेक्टर अमरनात कुमार समेट काफी संक्या में पुलिस अधिकारी और कर्मी माजूद थे वहीं शराब बंदी कानून को लेकर बाका के बेलहर्थाना परिसर में भी सोंबार को प्रभारी इनिस्पेक्टर विनोत कुमार ने पुलिस कर्मियों को शराब नहीं पीने की शपत दिलाई इस दोरान पुलिस कर्मियों ने सत्य निष्ठा की शफत लेते हुए शराब नहीं पीने और शराब से सम्वंदित किसी भी गती विधी में शामिल नहीं होने का संकल्प लिया मौके पर अनील कुमार, राजिश कुमार समेत कई पुलिस कर्मी मजूद थे राज में व्याप्त जन समस्याओं के खिलाप राश्टिय जनता दल की ओर से भागलपूर समाहर नाले परिसर में एक दिवस्य धरना का आयोजन किया गया धरनापर वैठे राजद नेताओं ने राजी सरकार पर सभी छेत्रों में नकाम होने और जनता के परती जिम्मेदारियों का निर्वाहन नहीं करने का आरोप लगाया इस दोरान मुझफरपूर में चमकी बुखार से सेकडो बच्चों की हुई मौत, हिट श्टोक की चपेट में आने से हुई लोगों की मौत और गिर्ती कानून वैवस्था के खिलाप सरकार को सीधे तोर पर जिम्मेदार बताया जबकि पैजल समस्या और राज के अधिकतर जिलों में भयानक सुखार की स्थिती से निपटने के लिए सरकार के पास कोई योजना नहीं होने की बात कही जिला ध्यक्ष त्रिपुती नाथ यादव ने कहा कि राज के कई जिलों में चमकी बुखार और लू के कारण शेक्रों बच्चों की मौत हो गई लेकिन सरकार के पास बच्चों एवं लोगों की जान बचाने के लिए कोई वैवस्था नहीं है सुबे के मुख्या और स्वास्त मंतरी अस्पताल में बहतर व्यवस्था करने के साथ मौत की बढ़ रही संख्या पर लगाम लगाने में पूरी तरह नाकाम रहे हैं जिला ध्यक्ष ने कहा कि राजग सरकार के नकामियों के खिलाप आंदोलन तेज करेगी इस मौके पर जिला ध्यक्ष में सभी प्रकोष्ट के पदादी कारी एमकार करता माजूद थे पानी के लिए तरह इमाम मचा हुआ है विदी विवस्था में जो गिरावट आई है काफी या लू के कारण जो लोग मर रहे हैं या फिर सुखार की जो इस्तिती है भयावा इस्तिती बनी हुए है इन पांच मांगाओं को लेकर हम लोग एकतिसी धरना पर यहां पर इकटे हुए है वही मुझफरपूर में हो रहे बच्चों की मौत को लेकर बाका के पूर्वसांसद जैप्रकाश नरायन यादब ने बाका में धरना पर बैठे इस दोरान मुझफरपूर में लगातार हो रही बच्चों की मौत को लेकर निदिश शरकार पर जम कर निशाना शाधा इसका निर्वाह नहीं किया है हम लोग के जिन्मेबारी होती है हम कंद और आय सरकार जो कुम करने निद में सोई हुए है और सत्ता के खमन में है और आज जो बच्चों का मौत हो रहा है या मौत इस सरकार के लिए और इस सरकार के काले कारनामों के लिए वो इनके मौत का कान बनेगा और जंसा इसका जबाब देगी रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए आप बने रहें सिल्क टीवी के साथ कर्णामों आप एक लिए अपराइब रहें रहें आपको बच्च के लिए एक लिए भास जबाब देगाब के लिए भीक लिए आपको से जबाब देगाब देगी ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सिल्क टिवी जिलादीकारी परनवकुमार ने वर्तमान में जारी घर्मी और तेज धूप को देखते हुए जिले के सभी सरकारी गैर सरकारी विद्यालों में 30 जून तक दीन के 11 वजे तक पठन पाठन का कार संचालित करने का आदेश जारी किया है या आदेश जिले के सभी उच्चे माध्मिक, माध्मिक, प्रार्थमिक विद्याले समेच सभी सरकारी और गैर सरकारी संस्थानों पर लागू होगा बाका के अमरपूर गंगापूर गढ़ेल गाउं में विजली विवाग की लापरवाही के कारण रवी बार को विजली मिस्तरी की हुई मौत के खिलाप सौंबार को साथी विजली कर्मियों ने मुआबजी और नौकरी की मांग को लेकर विजली विवाग कारियाले के बाहर जम कर परदर्शन किया धरना पर बेठे कर्मियों ने विवाग के अधिकारियों के खिलाप नारिवाजी करते हुए कहा कि करंट लगने से उसके साथी मानवल विकास मंडल की मौत हो गई इसको लेकर साथी मानवलों ने मिर्तक के परिजनों को शहायता राशी और सरकारी नौकरी देने की मांग की जिससे परिवार का भरन पोशन हो सके मौके पर विजली विवाग के सहाय कभियंता मनीश कुमार और थाना प्रवारी अनील कुमार साह मौके पर पहुचे और हर संभ मदद का भरोसा दिलाया भागलपूर मदू शुदनपूर थाना छेतर वाइपास के समी बालू लदे ट्रेक्टर और बाइक के टक्कर में वाइक सवार यूबग गंभी रूप से घायल हो गया अस्थानी लोगों की मदद से अस्पताल में भरती कराया गया जहां उसकी हालत चिंता जनक बनी है घायल की पाचान गोविंदपूर निवासी लक्षमी दास के पुत्र विवेकानन्द के रूप में हुई है यूबक नातनगर परखंड कारियाले में स्वक्षता ग्रही के पद पर कारेरत है वहीं घाटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलीस ने ट्रक्टर को जब्त कर लिया है वहीं दूसरी ओर किशनपूर वाईबवास के समीब और नियंतरित एसकारपियों ने सडक किनारे बने डिवाइडर में टक कर मार दिया इस घाटना में गाड़ी पर सबार तीन मासुम बच्चे गंभी रूप से घायल हो गए सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलीस ने घायल वच्चों को अस्पताल में भरती कराया घाटना को लेकर बताया जा रहा है कि सोमबार की सुबब पंडित टोला निवासी अमरजीत कुमार अपनी रिष्टेदार को गाड़ी चलाना सिखा रहा था इस दोरान गाड़ी और नियंतरित होकर डिवाइडर से जाटक रहा और अंत में चलते चलते एक वार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर पार्ट थ्री परिक्षा का एड्मिट कार देने के नाम पर छातरों से हो रही अवैद वसूली विसुईद्याले प्राशाशन हुआ सक्त भागलपूर के डियार डिये सबागार में जिलास्तरिय समन्वे समीती की हुई बैठग डियंपर नमकुमार ने रिन समवंदी कारियों में तेजी लाने का दिया निर्देश बिजली कटोती की समस्या से प्रेसान लोगों में दिखा आक्रोश मुख्य सडख मार को घंटों की आजाम पुलिस मुख्याला के निर्देश पर पुलिस कर्मियों को दिलाए गई शराब बंदी कानून का पालन करने की शपत और जन समस्याओं को लेकर राजत कारकरतों ने दिया धरना पूर्व सांसद ने मुख्या मंत्री पर कसात तंज फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही आप बने रहिए सिल्क टीवी के साथ तब तक के लिए नमस्कार थालन करन दोते हैं स्वीं तर त 9-1 बंदी पुलेटी ँप हैं झार ग्वादा़ थे प्र लुलेटीघ में के लिए में इतना हैं सीमान जोते हैं यह जोते हैं यह मैंदी आप दूस्टेश हैं प्रेदान हैं प्रेजरशनों प्रणियां